Good morning all of you. B.Com part first, subject Business Administration, व्यवसाय प्रशासन, पेपर फर्स्ट, बिजनेस लॉ, व्यापारिक संनियम। आज अपन अध्ययन करते हैं निक्षेप या उपनिधान अनुबंध। हम दैनिक जीवन में निक्षेप निक्षेप अनुबंध करते ही रहते हैं। कभी हम पुस्तक, पेन, पत्र पत्रिकाएँ एक दूसरे से मांग कर काम चलाते हैं। कभी पड़ोसी से घरेलू उपयोग की वस्तु लेते हैं या देते हैं। कभी अन्य साथी को स्कूटर या गाड़ी उपयोग हेतु देते हैं। कभी कभी ये सब तथा अन्य कई वस्तुएँ बाजार से किराए पर भी प्राप्त करते हैं। कभी कभी हम अपनी वस्तु दूसरे के पास सुरक्षा या देखरेख या मरम्मत के लिए छोड़ आते हैं। ये सभी एक अनुबंध को जन्म देते हैं, जिनमें या तो हम अपनी वस्तु दूसरे को किसी उद्देश्य के लिए अल्पकाल के लिए सौंप देते हैं अथवा हम दूसरे की वस्तु को प्राप्त करते हैं और उद्देश्य पूरा होने के बाद वापस लौटा देते हैं। ऐसे सभी अनुबंधों को निक्षेप अनुबंधों के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि निक्षेप का अनुबंध एक ऐसा अनुबंध है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को अपनी वस्तुएँ इस शर्त पर सौंपता है कि वह एक निश्चित उद्देश्य पूरा होने पर उस वस्तु को वापस लौटा देगा अथवा उसके कहे अनुसार उस वस्तु की व्यवस्था कर देगा अथवा किसी अन्य व्यक्ति को दे देगा। इस अनुबंध में जो व्यक्ति माल सुपुर्द करता है उसे निक्षेपी या निक्षेपकर्ता कहते हैं तथा जो वस्तु प्राप्त करता है उसे निक्षेप ग्रहीता कहते हैं। अनुबंध अधिनियम की धारा 148 के अनुसार जब एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को किसी उद्देश्य से इस अनुबंध पर माल सुपुर्द करता है कि उस निश्चित उद्देश्य के पूरा हो जाने पर उस माल की सुपुर्दगी देने वाले को माल लौटा दिया जाएगा अथवा उसके निर्देशानुसार उस माल की व्यवस्था कर दी जाएगी, तो ऐसे अनुबंध को निक्षेप अनुबंध कहते हैं। इसके कुछ उदाहरण अपन स्पष्ट करते हैं।
जैसे ए बी से एक पुस्तक एक सप्ताह के लिए मांग कर लेता है। दूसरा उदाहरण, ए अपनी गाड़ी रिपेयर हेतु बी को देता है। तीसरा उदाहरण, ए अपना सूट बनाने के लिए बी नामक दर्जी को कपड़ा देता है। अगला उदाहरण, ए अपनी गाड़ी बी को पार्किंग स्थल पर पार्क करता है। इन अनुबंधों में ए निक्षेपी तथा बी निक्षेप ग्रहीता होता है। अब अगला हेडिंग, उप निक्षेप ग्रहीता। जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है, कभी-कभी निक्षेप अनुबंध में कोई उप निक्षेप ग्रहीता भी सम्मिलित हो जाता है। ऐसा तब होता है जबकि कोई निक्षेप ग्रहीता निक्षेपी की स्पष्ट या गर्भित सहमति से निक्षेपित माल को किसी तीसरे पक्षकार के पास पुनः निक्षेप कर देता है, तो वह तीसरा पक्षकार अर्थात निक्षेपी ही उपनिक्षेप ग्रहीता कहलाता है। उदाहरण के लिए <clears throat> ए ने अपनी कार का बीमा करवा रखा है, वह कार दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। बीमा कंपनी उस कार को मरम्मत के लिए बी नामक मैकेनिक को सौंप देती है। यहाँ ए निक्षेपी, बीमा कंपनी निक्षेप ग्रहीता तथा बी उप निक्षेप ग्रहीता कहलाएगा। निक्षेप अनुबंध के आवश्यक तत्व या लक्षण कौन-कौन से होते हैं, ये पॉइंट बेस पे अपन अध्ययन करेंगे। पहला लक्षण निक्षेप अनुबंध का अनुबंध। निक्षेप का जन्म अनुबंध से होता है। अनुबंध स्पष्ट या गर्भित कैसा भी हो सकता है। कभी-कभी निक्षेप का जन्म कानूनी प्रभाव से भी हो जाता है, अर्थात अर्ध अनुबंध के कारण कानून थोप दिया जाता है। दूसरी विशेषता या लक्षण, माल का निक्षेप। केवल माल का ही निक्षेप हो सकता है। यहाँ माल से तात्पर्य उस माल से है जिसे माल विक्रय अधिनियम 1930 में परिभाषित किया गया है। इस परिभाषा के अनुसार प्रत्येक चल संपत्ति मुद्रा तथा वाद योग्य दावों को छोड़कर माल है। केवल चल संपत्ति का ही निक्षेप किया जा सकता है, अचल संपत्ति का नहीं। माल शब्द की विस्तृत परिभाषा अपन आगे माल विक्रय अनुबंध अधिनियम के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। तीसरी विशेषता, वस्तुओं की सुपुर्दगी या अंतरण। निक्षेप अनुबंध का एक आवश्यक तत्व यह है कि निक्षेपी द्वारा निक्षेप ग्रहीता को माल की सुपुर्दगी या वस्तुओं का अंतरण होना आवश्यक है। यदि निक्षेपी अपने माल निक्षेप ग्रहीता को नहीं सौंपता है तो उसे अपन निक्षेप नहीं कह सकते हैं।
चौथी विशेषता, निश्चित उद्देश्य। निक्षेप अनुबंध का एक तत्व यह भी है कि निक्षेप किसी निश्चित उद्देश्य से ही किया जाता है। यह उद्देश्य स्वयं निक्षेपी का हो सकता है अथवा निक्षेप ग्रहीता का। निक्षेपी का उद्देश्य वस्तु की सुरक्षा, मरम्मत, उपयोग, परिवहन, गिरवी आदि कोई भी हो सकता है। निक्षेप ग्रहीता अपने उपयोग के लिए माल या वस्तु के निक्षेप का प्राप्ति का प्रस्ताव कर सकता है। पांचवी विशेषता या लक्षण, अस्थायी उद्देश्य। निक्षेप में वस्तुओं की सुपुर्दगी अस्थायी उद्देश्य के लिए दी जाती है। यदि वस्तु की सुपुर्दगी सदैव के लिए कर दी जाती है तो वह भेंट या विक्रय हो जाएगा। नंबर छः, स्वामित्व का अंतरण नहीं। निक्षेप अनुबंध का एक महत्वपूर्ण तत्व यह भी है कि इसके अंतर्गत स्वामित्व का अंतरण नहीं होता है। निक्षेप अनुबंध में केवल माल के अधिकार का ही अंतरण होता है, पजेशन। सात नंबर का लक्षण, माल की वापसी। निक्षेप अनुबंध का एक तत्व यह भी होता है कि निक्षेपी को निक्षेपित माल को पुनः प्राप्त करने का अधिकार होगा अथवा निक्षेपी अपने आदेशानुसार उस माल की व्यवस्था कराने का अधिकारी होगा। नंबर आठ, माल का रूप परिवर्तन। निक्षेप अनुबंध के अंतर्गत निक्षेप अनुबंध के अंतर्गत निक्षेपी को उसी वस्तु को प्राप्त करने का अधिकार होता है अथवा उसे परिवर्तित रूप में प्राप्त करने का अधिकार होता है। नंबर नौ, निक्षेप अनुबंध क्षतिपूर्ति का अनुबंध नहीं। निक्षेप अनुबंध में एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को वस्तु को सुरक्षित रखने के लिए सौंप सकता है, किंतु यह ध्यान रखना चाहिए कि यदि वस्तु पर्याप्त सावधानी के बाद भी नष्ट हो जाती है तो निक्षेप ग्रहीता क्षतिपूर्ति के लिए उत्तरदायी नहीं होता है। इस प्रकार आकस्मिक घटनाओं यथा बिजली गिरने, आंधी, वर्षा या विदेशी आक्रमण आदि के कारण भी वस्तु नष्ट हो जाती है तो निक्षेप ग्रहीता का कोई दायित्व नहीं होता है। नंबर दस, बैंक में जमा धन निक्षेप नहीं है। बैंक में चालू खाते अथवा स्थायी खाते अथवा बचत खाते में रुपए जमा करने के लिए दिया गया धन निक्षेप नहीं होता है।
मुद्रा को माल नहीं माना जाता है। माल विक्रय अधिनियम की धारा दो उपधारा सात की परिभाषा के अनुसार मुद्रा को माल नहीं माना गया है, जबकि निक्षेप केवल माल का ही होता है। अतः मुद्रा का निक्षेप नहीं किया जा सकता है और बैंक इन खातों में जमा किए जाने वाले नोट या अन्य मुद्रा को मूल रूप में, अर्थात वही नोट, चुकाने के लिए उत्तरदायी नहीं होता है। इस प्रकार प्रधान की ओर से धन एकत्र करने वाला एजेंट भी निक्षेप ग्रहीता नहीं होता है। अब इसके अंतर्गत अपन आगे अध्ययन करेंगे। कुछ निक्षेप के विशिष्ट मामले हैं। निम्नांकित दशाओं में निक्षेप हुआ माना जाता है। नंबर वन, सरकारी अधिकारियों द्वारा माल जब्त करने पर। सरकारी अधिकारियों को कई अधिनियमों के अधीन कुछ विशेष परिस्थितियों के अधीन दूसरे व्यक्तियों के माल को जब्त करने का अधिकार दिया जाता है। ऐसे में सरकार निक्षेप ग्रहीता की स्थिति में तथा माल का स्वामी निक्षेपी की स्थिति में आ जाते हैं। निक्षेप के विशिष्ट मामलों मामलों में दूसरा है प्रलेखों को जमा करना। कभी कभी कुछ दस्तावेज एवं प्रलेख जैसे स्थायी जमा की रसीदें, प्रतिज्ञा पत्र, राष्ट्रीय बचत पत्र आदि प्रतिभूति के लिए लेखा पुस्तकें, रजिस्टर आदि सरकारी अधिकारियों को सौंपने पड़ते हैं। ऐसे में प्रलेखों के स्वामियों तथा सरकार के बीच निक्षेप अनुबंध का जन्म हो जाता है। नंबर तीन, बंदरगाह पर माल संग्रह करना। जब माल बाहर से आयात किया जाता है अथवा माल को बाहर भेजा जाता है, तब माल को कभी कभी कुछ अवधि के लिए बंदरगाह पर संग्रह संग्रह करने के लिए रखना पड़ता है। ऐसे में बंदरगाह के प्राधिकारियों तथा माल के स्वामियों के बीच निक्षेप निक्षेप अनुबंध का जन्म हो जाता है। अतः वे प्राधिकारी निक्षेप ग्रहीता के रूप में उत्तरदायी होते हैं। लोकवाहक, रेल विभाग, ट्रांसपोर्ट कंपनियाँ, कुरियर कंपनियाँ आदि लोगों को माल की सुपुर्दगी प्राप्त कर निक्षेप ग्रहीता की स्थिति में आ जाती है। अतः निक्षेप अनुबंध के अधीन निक्षेपी के प्रति उत्तरदायी होते हैं। नंबर पाँच, पार्किंग स्थल के लाइसेंसधारी। पार्किंग स्थलों के लाइसेंसधारी जब जनता के वाहनों को पार्किंग के लिए स्वीकार करते हैं तो वे वाहन मालिकों के प्रति निक्षेप ग्रहीता के रूप में उत्तरदायी होते हैं।
सराय पालन, राहगीरों ओब्लिक यात्रियों को ठहरने के लिए सराय संचालित संचालित करने वाले सरायपाल भी वहाँ ठहरने वाले यात्रियों के सामान की सुरक्षा के लिए निक्षेप ग्राहकता की भांति उत्तरदायी होते हैं। अमानती सामान ग्रह, लोगों के सामान की सुरक्षा के लिए संचालित अमानती सामान गृह निक्षेप निक्षेप ग्रहीता की स्थिति में होते हैं। पोस्ट ऑफिस, जब कोई व्यक्ति व्यवसायी वीपीपी आधार पर पोस्ट ऑफिस से माल दूसरे व्यक्ति के पास भेजता है तो पोस्ट ऑफिस तथा माल भेजने वाले के बीच निक्षेप अनुबंध हो जाता है। नंबर नौ, किराया क्रय पद्धति से माल का विक्रय। जब माल का विक्रय किराया क्रय पद्धति के अधीन बेचा जाता है तो क्रेता तब तक उस माल के लिए निक्षेप ग्रहीता की स्थिति में होता है जब वह किराए का अंतिम किस्त का भुगतान कर देता है, तब निक्षेप अनुबंध हो जाता है। नंबर दस, उचित मूल्य की दुकान। उचित मूल्य की राशन की दुकान पर सरकारी माल बेचा जाता है। इस स्थिति में दुकानदार निक्षेप ग्रहीता तथा सरकार निक्षेपी है। नंबर ग्यारह, विक्रय किए गए माल पर अधिकार रखने वाला विक्रेता। यदि विक्रय किए गए माल पर अब भी विक्रेता का अधिकार है तो वह विक्रेता क्रेता के माल का निक्षेप ग्रहीता होता है। धन्यवाद।